गाइस आज की इस वीडियो में हम हमारे इंडियन सुपर हीरो यानी कि KRRISH को अपग्रेड करने वाले हैं। एंड KRRISH को अपग्रेड करने के लिए हमें हमारे KRRISH की 1000 हड्डियों को तोड़ना होगा। एंड जैसे हम हमारे KRRISH की 1000 हड्डियों को तोड़ देंगे, वैसे ही हमारा KRRISH god KRRISH में अपग्रेड हो जाएगा। तो अगर आप भी god KRRISH को देखना चाहते हो तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, वीडियो को लाइक कर देना एंड comment सेक्शन में आप ये भी बताना क्या आपको KRRISH पसंद है या फिर नहीं पसंद है। चलो भाई लोग, फाइनली अभी हम माउंट चिलियाड पर आ चुके हैं। गाइस यार मैं सबसे पहले माउंट चिलियाड पर इसलिए आया हूं क्योंकि यहां पर ये वाली जो खाई है ना, हम यहां से है ना KRRISH को इसकी बाइक के साथ जंप करवाएंगे। एंड गाइस आप देखो ये वाली जंप कितनी बड़ी होने वाली है और इस जंप के अंदर है ना दोनों चीजों का पता लग जाएगा कि हमारा KRRISH कितना पावरफुल है और साथ में इसकी ये वाली बाइक भी भाई कितनी ज्यादा पावरफुल है। तो चलो अभी हम यहाँ से ना जंप करेंगे, थोड़ा सा है ना बैक करता हूं ताकि हम जब यहाँ से जंप करवाए ना तो भाई अच्छी तगड़ी वाली जंप लगे। तो चलो गाइस मैंने एक बूस्ट भी दे दिया है और यार मैंने यहाँ से जंप भी लगवा दिया है। एंड गाइस देखो मैं बाइक को भी छोड़ने वाला हूं, मैंने बाइक को भी छोड़ दिया है और अभी देखो वो बाइक भाई कितनी तगड़ी वाली गिरी है और हमारी KRRISH की भी भाई कितनी खतरनाक तरीके से हड्डियां टूट रही है। एंड ये देखो गाइस हमारे KRRISH की अभी 207 हड्डियां टूट चुकी है। भाई ये जंप काफी ज्यादा खतरनाक थी। एंड चलो अभी हमारी बाइक ढूंढते हैं भाई हमारी बाइक कहां पर गिरी है। मुझे लग रहा है कि बाइक का भी भाई काफी तगड़े वाला नुकसान हुआ होगा। अरे यार इस तरह ढूंढेंगे ना तो काफी ज्यादा टाइम लग जाएगा। एक काम करते हैं अपना ड्रोन ओपन कर लेते हैं। सो ऑल राइट गाइस ये देखो हमने अपने ड्रोन को एक्टिवेट कर लिया है और यहाँ पर भाई पहाड़ों में देखते हैं कि हमारी जो KRRISH की बाइक है वो कहां पर है। गाइस यार आपको अगर यहाँ पर कहीं पर भी हमारी KRRISH की बाइक दिखे ना तो जल्दी से comment जरूर कर देना। यार मिल तो जाएगी ना, मैंने KRRISH की बाइक को यहाँ पर घुमा तो नहीं दिया ना यार, कहां पर है? यहाँ पर देखते हैं। I think guys हमें KRRISH की बाइक मिल चुकी है। ये देखो गाइस हमें KRRISH की बाइक मिल चुकी है। हमें बस अभी थोड़ा सा ही ऊपर जाना है और हमारी बाइक हमें मिल जाएगी। अरे यार यहीं कहीं थी। ये देखो गाइस हमें हमारी KRRISH की बाइक मिल चुकी है। यार ये टूट तो नहीं गई होगी ना, एक मिनट इसे उठाता हूँ। अरे यार ये देखो ये बाइक बिल्कुल ठीक है, इसको खरोच तक नहीं आई है। यार सच में हमारे KRRISH की ट्रोन बाइक काफी ज्यादा पावरफुल है। आपने देखा था ना यार यहां से जंप करने पर है ना हमारे KRRISH की भी 207 हड्डियां टूटी है, लेकिन इस बाइक को भाई कुछ भी नहीं हुआ है। तो गाइस आप comment सेक्शन में बताओ कि आपको KRRISH की ये वाली बाइक कैसी लगी है और यार ये भी बताओ क्या मुझे इस वाली KRRISH की बाइक का कलर चेंज करवाना चाहिए या फिर ये इसी कलर में ज्यादा अच्छी लग रही है। जल्दी से यार आप comment करके जरूर बता देना। सो ऑल राइट गाइज आपको पता ही है कि भाई हमारा KRRISH एक सुपर हीरो है और वो भी काफी तगड़े वाला सुपर हीरो है। तो यार हम इसकी हड्डियों को ना ऐसे ही नहीं तोड़ सकते हैं, तो इसलिए मैंने ना अभी एक प्लान बनाया है। मैंने है ना अभी hulk को चैलेंज कर दिया है कि उसमें अगर दम है ना तो वो हमसे fight लेकर दिखाए और हमारे hulk ने ना चैलेंज को भाई मान भी लिया है और हमने hulk को fight करने के लिए ना इसी जगह पर बुलाया है। तो चलो देखते हैं गाइस hulk कितनी देर में आएगा। उसने बोला तो था यार कि वो जल्दी आ जाएगा, लेकिन पता नहीं भाई अभी वो कितना टाइम लगाएगा। गाइस मुझे आवाज तो आ चुका है कि हमारा hulk यहीं कहीं आ चुका है। चलो यहाँ पर है ना लैंड करते हैं और मैं hulk के ऊपर है ना बिल्कुल भी हाथ नहीं उठाऊंगा। देखते हैं कि भाई जब मैं hulk के ऊपर अपनी बिल्कुल भी पावर नहीं लगाता हूं तो वो हमारी कितनी हड्डियां तोड़ पाता। अरे भाई आते कितना तगड़ा मारने लग गया गाइस। ओ भाई कितना तगड़ा थंडर क्लैप था। अभी हमारी दस हड्डियां टूट चुकी हैं। एक काम करते हैं, इसको है ना मैं एक मुक्का मार देता हूं, वरना इसको शक हो जाएगा। अरे भाई आराम से आराम से। ओ भाई क्या ही तगड़े मार रहा है, ये देखो गाइस। ओ भाई ये देखना गाइस, भाई कितने तगड़े वाला अटैक किया hulk ने। भाई आराम से पत्थर उठा उठा के फेंक रहे हैं। ये देखो hulk ने हमारी इतनी देर में तीन सौ हड्डियां तोड़ दिया। अरे ये देखो hulk की रोड से ही हमारी साढ़े तीन सौ हड्डियां टूट चुकी हैं। ओ भाई यार hulk काफी ज्यादा एग्रेसिव है गाइस। वो देखो hulk हमारे पीछे लगा हुआ है और अभी hulk जंप मार कर देखना भाई क्या तगड़ा अटैक करेगा। ये देखो यार इस तरह तो ये hulk हमें मार डालेगा। क्या करेगा गाइस यार, हड्डियां तोड़वाने के चक्कर में हमारा KRRISH मारा ना जाए। ये देखो भाई hulk कितना ज्यादा एग्रेसिव है। ये देखो भाई hulk कितना ज्यादा एग्रेसिव है। ओ भाई कैसे कपड़ों की तरह धो रहा है, कितने बुरे तरीके से इसने हमारे KRRISH का भाई कितना सारा खून निकाल दिया है। और ये देखो भाई कैसे उठा उठा के फेंक रहा है। hulk काफी ज्यादा गुस्से में है गाइस। ओ भाई रोर देखी, रोर में ही हमारे KRRISH के ना चार सौ हड्डियां भी टूट चुकी हैं। और ये देखो गाइस hulk अभी किस तरह भाई बिल्कुल चार्ज हो चुका है। इसका मतलब ये है कि भाई hulk काफी ज्यादा गुस्से में है। ये देखो hulk को कितना ज्यादा गुस्सा आ रहा है। हम अभी hulk के ऊपर बिल्कुल भी अटैक नहीं कर रहे हैं ना, इसलिए hulk को ये लग रहा है कि भाई वो काफी ज्यादा पावरफुल है। ओ भाई यार ये hulk तो काफी ज्यादा ही गुस्से में है, हमें उठने नहीं दे रहा है, हमें सोचने का मौका ही नहीं दे रहा है। और अभी आप देख सकते हो hulk ने हमारे KRRISH के अभी पांच सौ नब्बे हड्डियां तोड़ दिया। ओ भाई ये देखो छह सौ हड्डियां, छह सौ दस हड्डियां भी हमारे hulk ने KRRISH की तोड़ दी है। ओ भाई छह सौ पंद्रह हड्डियां भी टूट चुकी हैं। तो गाइस यार अभी hulk को बताना होगा कि भाई हमारा KRRISH भी काफी ज्यादा पावरफुल है। अभी बताते हैं hulk को भाई हमारा KRRISH कितना ज्यादा पावरफुल है। गाइस अगर आप चाहते हो ना कि हमारा KRRISH hulk को भाई हरा दे तो comment सेक्शन में KRRISH ओपी जरूर लिख देना। और आप देखो अभी हमारे KRRISH को भी गुस्सा आ चुका है। अभी आप hulk की हालत देखना कि भाई हमारा KRRISH hulk की क्या हालत करेगा। ये देखो भाई क्या ही तगड़े मार रहा है hulk को। ये देखो भाई सांस ही नहीं ले रहा है KRRISH, इतने तगड़े मार रहा है। ये देखो भाई काफी तगड़े पंचेस हैं। ओ भाई hulk की देखो क्या हालत कर दी है। मुझे लग रहा है हमारा KRRISH अभी काफी ज्यादा गुस्से में आ चुका है, इसलिए hulk को तो भाई उठने ही नहीं दे रहा है। ये देखो काफी खतरनाक है हमारा KRRISH. अरे यार मुझे लग रहा है कि hulk है ना अभी बेहोश हो चुका है। ये देखो गाइज hulk का काफी ज्यादा ब्लड निकल चुका है, ये देखो, और hulk अभी बेहोश भी हो चुका है। तो गाइज अभी आप देख ही सकते हो कि हमारा जो ये KRRISH है कितना पावरफुल सुपर हीरो है। तो चलो भाई लोग अभी आपने देखा है कि भाई हमारा KRRISH काफी ज्यादा पावरफुल है। यार हमने hulk को भी इजीली हरा दिया है और हमें हमारे KRRISH की यार एक हजार हड्डियों को तुड़वाना है। तो अभी हम किस सुपर हीरो से fight करें कि भाई वो हमारे KRRISH की सही टक्कर ले पाए। कौन है यार वो सुपर हीरो? गाइस यार अगर आपको कुछ समझ में आ रहा है तो comment सेक्शन में बताओ। अरे एक सेकंड, चलो थोर को चैलेंज करते हैं यार। थोर भी काफी ज्यादा पावरफुल है और उससे यार fight करने में भी काफी ज्यादा मजा आएगा। तो चलो भाई लोग अभी मैं जा रहा हूँ थोर को चैलेंज करने के लिए। सो ऑलराइट गाइस अभी मैंने है ना थोर को fight के लिए चैलेंज दे दिया है और मैंने ये वाला एरिया बताया था कि भाई हम जो fight है ना वो इस विंड मिल वाले एरिया में करने वाले हैं।
अभी यार मुझे काफी ज्यादा टाइम हो चुका है, थोर तो अभी तक आया नहीं है, पता नहीं भाई वो आएगा या फिर नहीं आएगा। वैसे उसने यार चैलेंज के तो एक्सेप्ट कर लिया था और मैं यहाँ पर देखो इस विंड मिल के ऊपर खड़ा होकर वेट कर रहा हूँ। तो गाइस यार जब तक यहाँ पर थोर आता है आप comment सेक्शन में मुझे बताओ कि आपको क्या लगता है हमारा KRRISH ज्यादा पावरफुल है या फिर थोर ज्यादा पावरफुल है। और यार मुझे लग रहा है कि थोर आ चुका है। ये देखो गाइस थोर आ चुका है, आपने उसकी बायफ्रोस्ट देखी ना, ये देखो नीचे से उसने हमला किया, ये देखो अपने बिजली के अटैक कर रहे हैं। मुझे यहां से यार जाना होगा, यहां पर आ जाता हूं, यहां पर थोर आएगा ना तब उससे fight करेंगे। ये देखो थोर आ चुका है, पहले ना इसको हड्डियां तोड़ने दो। ये देखो भाई थोर क्या ही खतरनाक वाला टोर्नेडो बना रहा है अपना। और भाई ये अटैक देखो, थोर ने हमारे KRRISH की अभी साढ़े छह सौ हड्डियां बिल्कुल आराम से तोड़ दी हैं। भाई ये कितने तगड़े लाइटिंग वाले अटैक कर रहे हैं, आप देखो। ये देखो भाई ये वाला अटैक देखो, ओ भाई यार 700 हड्डियां हमारी टूट चुकी है, 730 हड्डियां टूट चुकी है, साढ़े सात सौ हड्डियां टूट चुकी है। ओ भाई ये देखो वेदर भी देखो गाइस कितना जल्दी चेंज हो चुका। ओ भाई यार ये अपने म्योनिर और स्टॉर्म ब्रेकर से हमारे ऊपर हमला कर रहा है। ये देखो गाइस एक ही हमले में हमारी 800 हड्डियां टूट चुकी हैं। ये देखो साढ़े आठ सौ हड्डियां। अभी एक बार और थोर अटैक करेगा, ये देखना थोर कैसे भागता हुआ आ रहा है। इसके ऊपर एक अटैक कर देते हैं हम भी, वरना ये हमको है ना कमजोर समझ लेगा। ये देखो गाइस थोर का हमारा KRRISH भी है ना काफी अच्छे तरीके से मुकाबला कर सकता है। अरे यार ज्यादा नहीं मारता इसे, थोर को अभी हम ज्यादा नहीं मारते, पहले से है ना KRRISH की एक हजार हड्डियों को तोड़ने दो। वो देखो थोर वहां पर जाकर गिरा है। भाई यार KRRISH भी काफी ज्यादा पावरफुल है। यहीं कहीं है। ये देखो गाइस हमारी नौ सौ हड्डियां टूट चुकी है, साढ़े नौ सौ हड्डियां, और अभी पचास हड्डियां और टूटते ही हमारे KRRISH की एक हजार हड्डियां टूट जाएंगी। ये देखो गाइस नौ सौ सत्तर हड्डियां टूट चुकी है। ये देखो नौ सौ अस्सी हड्डियां, एक बार हजार हड्डियां टूट जाए फिर हम थोर को बताएंगे भाई हमारा KRRISH कितना ज्यादा पावरफुल है। ये देखो गाइस थोर ने हमारे KRRISH की एक हजार हड्डियां तोड़ दी है। और अभी देखना गाइस, अभी थोर को बता दे भाई हमारा KRRISH कितना ज्यादा पावरफुल है। hulk से भाई काफी ज्यादा पावरफुल है थोर, लेकिन हम थोर का भी भाई काफी बुरा हाल करेंगे। ये देखो थोर को उठने का मौका ही नहीं दे रहा हमारा KRRISH। गाइस देखो हमारा KRRISH कितना ज्यादा पावरफुल है, थोर का हाल देखो क्या कर दिया है। वो देखो वहां पर रोड पर जाकर गिरेगा थोर। ये देखो यार हमारे KRRISH ने थोर को भी बेहोश कर दिया है, लेकिन थोर अभी थोड़ी देर में होश में आ जाएगा। ये देखो मैंने बोला था ना कि थोर जल्दी से होश में आ जाएगा, और वो देखो होश में आ चुका है। ये हमारे ऊपर अटैक कर रहा है, लगता है कि इसने अभी हमारी पावर देखी नहीं है। इसको दोबारा से बताते हैं गाइज, ये ना इसका स्टॉर्म ब्रेकर है ना बहुत ज्यादा पावरफुल है, उसके ऊपर ये हमले कर रहे हैं। हमारे लेजर बीम के सामने थोर नहीं टिक सकता। ये उठने की ट्राई तो कर रहा है, लेकिन हमारा KRRISH है ना इसको उठने नहीं दे रहा है। ये देखो काफी बुरे तरीके से मार रहा है। रुको मैं अभी नहीं मारता वरना ये वापस से बेहोश हो जाएगा। अरे यार ये देखो थोर वापस से बेहोश हो चुका है। शिट यार मैंने सोचा था कि भाई थोर से हमारा जब KRRISH fight करेगा ना तो उस fight में काफी मजा आएगा। अरे ये कौन है भाई, ये दूसरा थोर कहां से आ गया? इसको भी बताते हैं भाई, दूसरा थोर कहां से आया, मुझे तो यही समझ में नहीं आया। ये देखो दूसरा थोर है। बस बस बस, मुझे लग रहा है कि अब ये भी बेहोश हो जाएगा। अरे बस भाई KRRISH, बस बस। गाइस ये देखो ये भी बेहोश हो चुका है। तो गाइस यार आपने देखा हमारा इंडियन सुपर हीरो KRRISH काफी ज्यादा पावरफुल है। इसने hulk को भी काफी बुरे तरीके से हराया था और साथ में इसने थोर को दो बार बेहोश कर दिया है और तीसरे थोर को भी इसने बेहोश कर दिया है। तो चलो भाई लोग, अभी हमारे KRRISH की एक हजार हड्डियां टूट चुकी हैं। अभी हम हमारे KRRISH को अपग्रेड करने वाले हैं। तो थ्री टू वन। तो गाइस ये देखो हमारा KRRISH अपने सबसे अपडेटेड वर्जन यानी कि god थ्री हेडेड KRRISH में अपग्रेड हो चुका है। और भाई यार इसका साइज भी काफी ज्यादा बड़ा है। रुको मैं नीचे रोड पर लेकर जाकर बताता हूँ। ये देखो नीचे कार्स जा रही हैं, वो इसके शूज के बराबर भी नहीं है। आप देख सकते हो कि भाई ये KRRISH कितना ज्यादा बड़ा है और काफी ज्यादा पावरफुल भी है। इसके लेग पंच देखो भाई, ये देखो इसके पंच की फोर्स देखो, ये देखो। तो गाइस आपको ये god KRRISH कैसा लगा है comment सेक्शन में जरूर बता देना। ये भाई काफी ज्यादा पावरफुल है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना।